जोहर में कित्यी रकात नमास पढ़ते हैं? चार रकात कहीं भी किसी एक हदीश में जिसको बड़ी तादाद ने रिवायत किया हो जोहर में चार रकात है ये मतवातिर के साथ तवातिर के साथ नहीं पाई जाएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए कि अामल में तवातुर है अक्सार अम्ल में तवातुर है और यह तवातुर बे तवातुर很好? इसे भी यकीन का बड़ा उंचा दर्जा हासल ही रद्धा सिर्फ यकीन में यह ढूल्य के उस जमाने सहले करे के आज तक यह चीज पा creator जो अमल जो मुधासिसिन हदीं जमा कर रहे हो जमा कर के हाजी सईची है सब्सक्राइब जो जब तक कि वो जरूरी है कुई भी जो है खबर कहीं भी हो कोई भी खबर हो हमने आप से का कि ये मतवातिक लब्स तो हर एक के लिए होता है लेकिन जब हम हदीस-थिरसूल की बात करते हैं तो उसमें कभी भी ये सारी चीजें जो मुस्तलह الحदीस पे पढ़ाई जाती है हदीस की सिहत के लिहाज से हदीस के जईफ़ होने के लिहाज से ये सारी तहकीख कहां तक के लिए होती है जब तक उसको किसी किताब में दर्ज में जिस किताब में भी हदिश दर्ज कर दी गए उसके बाद क्या देखना रहता है जिस वक्त वहां से लेकर कि अल्लाह के रसूल सुल्लाहु अल्यूस तो आतु रामनी का तो मसला ऐसा है कि वो बात के दौर में भी आज के दौर तक भी जो है वो चीज हो सकती है कि ये मुसलसल अमल बाकी है अल्लह के रसूल सब्सक्राइब के जमाने से लेकर के आज तक नमाज के बहुत से मसाइब रोजे के बहुत से मसाइब और ऐसे ही हज olduğ hai baat चीह घमाए करें अकसर मिज़ा दोनिअ से उसका नहीं करता हो लेकिन कि अक्सर से हुआ लगिन षोर प्रक्तिलाफ होता है उसको छोड़ गल कि अक्सर जो है दावन से सालेत है। ईन तीनों में से बड़ाद़ आए तीनों बेसे सबसे बड़ा दर्जा जो है उसी मिसाल मिलती है जिसमें तीनों जमा हो जाएंगे इसन तो हे तिन नहीं सकती है कि तो है सकती हैं तीनों कभी भी नहीं आईंगे जैसे मुचवातिर लफजी मुचवातिर अमली नहीं हो सती है जयसे उसकी मिञ्य कि लुचिति करा है लぎ इसे दोर एक इच्छा में आहिए और नहीं घाद सुकी है उसका उसके जैसा, नमाज पढ़ते हुए जो हम रफेदायन करते हैं यह अदीश है मुतवातिर हैं मुतवातिर लफजी अल्लाग के रसुल सुल्म को हाथ उठाते हुए देखा यह रिवायत करने वाले सहाबा कसीर तादाद में मुतवातिर लफजी है यह इसके बाद अमल भी उस जमाने से लेकर कि आज तक उस पर अमल पाएगा तो यह अमलन भी मुतवातिर है और मुतवातिर लफजी भी है यह हमेशा यह जो बात जो है जहन में रखिए कि यह दो चीज़ें एक अठा हो सकते हैं लेकि तीनों एक अठा नहीं हो इसके तवातिर अमली में इसकाल यह भी है कि जिसे रवापिस के यहां जो भी आमल चला जा रहा है या किसी भी फिरके के यहां तो हर फिरके वाला यह कह सकता है कि हमारे यहां पे तो यह चीज़ तवातिर के लिए पूरी होगा यह तवातुर का तालुख किसे है अल्लाह के रसूल सल्लाहु अल्हीं किसे है यह अल्लाह के रसूल सल्लाहु इसका तालुख फिर्खों से नहीं है जमातों से नहीं है हम जो इस तवातुर की बात कर रहे हैं यह तवातुर अल्लाह के رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں تواتر کی بات کر رہے ہیں हम یہ عام تواتر کی بات نہیں کر رہے ہیں वनमें तो ये भी आप कह सकते है कि जमातِ اहलِ حदिस में ये चीज तवातर से चली आ रही है यानि जब से उसको قائم किया गया हिंदुस्तान में उस वक्त से ये चीज चली आ रही है ये अल्ला के रसूल صلی اللہ علیہ وسلم की अहादीस में तवातर की बात ने तो आप ये कहते हैं खवारिश की यहां ये चीज तवातर से पाई जाती है शियान अली के यहां ये चीज तवातर से पाई जा रही है उनकी यहां ये चीज पाई जा रही है लकिन इसका तालुक आल्लह के रसू Sally अलियुन से नहीं से नहीं है तो तव़ातुर का लवजा आप इस्तेमाल कर सकते हैं केहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन वो हदीछ मुतवातिर नहीं कहलाती है जे इमाम इबन सला रहमतुलाले उन्होंने ये बात जिक्र की और ये चीज इस चुवए से काफी मश्यूर हुई बात लोगों ने भी दावा किया कि मतवातिर हदीस पाई ही नहीं जाती है अहादीस में मतवातिर खबर तो हो सकती है लेकिन मतवातिर अहादीस अहादीस जिसकी निस्बत अल्लाह के रसुल सुललाह सुललाह की तरफ की गई है उनके मतवातिर होने के बारे में बात लोगों ने सिर्य से इंकार भी किया है लेकिन जब आप इन तीनों खिसमों को सामने रखेंगे तो मतवातिर की तादाद बहुत ज्यादा है मतवातिर की भी बड़ी तादाद है बहुत थोड़ी नहीं है जैसा आम तसवर होता है कि बहुत थोड़ी तादाद है खास तरीके से जब आप मतवातिर आमनी को सामने रखेंगे महद्दिसीन ने बहुत ज्यादा तादाद नहीं है मैं मानता हूं बाखादा इस मावजू पे मुस्तकिल किताबे लिखी गई है उसकी तादाद बहुत ज्यादा नहीं जिक्र की गई है लेकिन उसमें तो मतवातिर आमनी को जिक्र नहीं किया गया आपके सामने जिक्र करें, हमने जिक्र किया है, और भी चीज़े हैं, लेकिन हम चाह रहे हैं कि तो आप मुटसर अंदाज में बाते आपके सामने पेश करके आगे बढ़ें, ये मुटवातिर के तालुख से चंद बाते थी जो जिक्र की गई हैं, अब उसके बाद आहाद के तालुख से बात आपके सामने आज के दर्स में जिक्र करेंगे और चाहते हैं कि आज इसको मुकमल करें आज ही के दर्स में ताकि पूरी बहस को समेटने में आसानी हो मुटसर अंदाज में, अखबार आहाद के दो अलग अलग हिसाब से अलग अलग किसमें आती हैं, एको क किसमे हम आपको जल्दी में बयान करेंगे क्योंकि जादा हम चाहते हैं कि इसके बारे में बहस आपके सामने आए क्योंकि मुहदिसीन कि यहां वसूल हदीस मुकमल तरीके से इसी किसम के साथ जुड़ा हुआ हदीस को कबूल करने और रद करने के लिहाद से बग्या यह जो है तीन खिसमे आपके सामने जल्दी से जिकर करता हूँ खबर वाहिद या खबार आहद जो कि मुतवातिर के अपोजिट है यह हदीस यह तो मुतवातिर होगी या मुतवातिर नहीं होगी जो मुतवातिर नहीं होती है अधिसे, फिर अगर उसके भी कई एक तरीक होते हैं, कई एक सनदे होती है, या एक ही सनद होती है, उसके लिहाज से उसकी तीन खिसमे होती है, एक को मशहूर कहते हैं, मशहूर, उसका एक दोसरा नाम है, मुस्तफीज भी, मिछोर मुस्तफीज मिछोर हद yapıyor मोहदिसین की यहाँ यह मुस्तफीज उस हदीज को कहा जाता है जिसकी सनद में हर तब sonraं में कम से कम तीन जावी हो زیادہ हो तो कोई मसला नहीए लेकिन कम से कम तीन जावी हो तो में इमम की यहां पे قید لگائی گئی ہے مشہور میں इसकी minimum कितना जो है तीन, कम से कम तीन ज्यादा कितने हो इसका कोई मसला नहीं लेकिन कम से कम तीन हो अगर ज्यादा है बहुत ज्यादा है तो उसमें फिर ये condition है कि तवातुर तक ना पहुंचे, कहां तक ना पहुंचे तवातुर तक ना पहुंचे क्योंकि तवातुर तक पहुंचगी तो मतवातिर हो जाएगी, फिर मशहूर नहीं कहा जाएगा उसको तो मशहूर होने के लिए दो चीज़ें जो है जहन में रखिए पहली चीज़ क्या है अगर रावी किसी भी तवगे में तीन हैं तो वो मशहूर động ही अब उसके लिए और किसी कंडिशन की दरवत नहीं है दोसरे तवगे में तीन या तीन से ज़्यादा हो कोई मसला नहीं है लेकिन किसी एक तवगे में अगर तीन है तो यह मशहूर है महद्धिसीन के यहां यह जी दूसरी क्या है अगर रावी तीन से ज़्यादा भी है हर तबके में तब भी मशूर हो सकती है उसके लिए कंडिशन यह है कि तवातुर तद ना पहुंचे तवातुर की सारी शर्तें उसके अंदर ना पाई जाए इसलिए अरवी में इसको आसानी से पेश करते हैं तो कहते हैं मा रावा हो सलासत फाक्सर मा लम यबलुग हद्द तवातुर लेकि इसको उर्दु में बयान करना हो तो आसानी से कैसे बयान कर सकते हैं हर वो हदीश जिसको तीन या तीन से ज्यादा रावियों ने रिवायत किया हो इस शर्ट के साथ कि तवातुर तक ना पहुंचे तीन से ज्यादा अगर है paradox राविय हर तबिखे में तू फिर कंडिशन ये है कि तवातुर की हद तक ना पहुंचे अगर तीन है تب تو وہ تباتیر हो ہی نہیں सکتی मौद्धिसین के यहाں इसलिए ओ कहने की जरुष नहीं रह जाती है तो ये आपके यहां मशहूर की तारीफ हो गिवे हमने मशहूर इस तलाह ही इसलिए लिखा है कि मशहूर का यह लथ 행 मौद्धिसین के यहां उन हदीसों के लिए भी इस्तेमाल किया गया है जो लोगों की जबान पर मशूर हो गई है यहां तक की ऐसी हदीसें भी जिसकी सिरे से कोई सनद ही नहीं है लेकिन लोगों की जबान पर मशूर हो गई है तो उसको भी मशूर कहा जाता है लेकिन मशूर, जिसे आप फैमेस केते हैं आज की जबान में, लोगों में बहुत मशूर हो गई है, तो चाहिए उसकी सनदी ना हो, तब भी अगर मशूर हो गई है। है कहेंगे यदिस बहुत मशहूर है लोगों में तो मशहूर होना एक अलग चीज़ है और मुहद्दिसीन के यहां मशहूर यह लफ जो उसके लिए इस्तेमाल किया गया यह अलग चीज़ है जे सवाल यह था कि तादात के एतबार से शेक तबकात में चार के हद जो है कम से कम मुतवातिर के लिए लगाई गई ती तो इसमें कैसा फर्क करेंगे शेक्यानी तीन से ज़्यादा जब निकल जाएगी तादात तो वो तो मुतवातिर को पहुंच तीन से ज़्यादा हो गई मैंने का दस है बीस है लेकिन ये दस और बीस ऐसे हैं कि उनका जूड पर इतिफा करना मुंकिन है जी है पस यही है मसला तो मुतवातिर की जो पूरी तारीफ है उस पर मुतवातिर की तारीफ साधिक नहीं आती यानि दोसरे जो कंडिशन्स हैं वो पूरे तरीके से नहीं पाए जाते है तब भी उसको मश्हूर कहेंगे मुतवातिर नहीं कहेंगे खुछ अरे बहुत सोटा सवाल आपने कहा कि मुतवातिर ऐसी हदीश कोई है नहीं ऐसे अभी किसी ने कहा है तो उशे कि मुहतिसीन में से मुकदमीन में से हैं या पर जी हां जी हां मुतकदमीन में से जा है इसरे पर बहुति हैं बहुति हैं यह तो आताब नहीं है तो यह मुतकदमीन ही के तालग से बात होती है बात चल रही थी आप किया मशहूर की है हमने आपको मशहूर या जिसे मुस्तफीज भी कहते हैं वो भी जिक्र किया इसकी तफसीलाद भी मुस्तलिय की किताबों में होती है लेकिन वो लंबी बहस होगी सिर्फ इतना समझना फिलहाल इस दर्स के लिए काफी है कि मशहूर हदीथ मुहद्धिसीन के यहां जिसमें कम से कम तीन रावी और अगर तीन से ज़्यादा रावी है तो फिर ये कंडिशन है कि वो तवातुर तक ना पहुंचे उसे मशहूर कहा जाता है शेक ये जो तक्सीम में मशहूर अजीज गरीद की इसका फाइदा के जी हाँ अभी एक सवाल ये भी हो सकता है कि फिर इन्होंने तक्सीम क्यों किया मसला असल इसमें ये है कि जब हम इस्तिलाहातِ حदीथ पढ़ते हैं तो मुहद्धिसीन ने जो इस्तिलाह इस्तिलाह को पढ़ते हैं कि उन्हों ने इसके लिए ये कहा और इसके लिए ये कहा तो बड़ी कसरसे महद्दिसीन की यहां एक लफ़ होता है उसको गरीब कहते है कहते हादा हदीथ उन गरीब हो यह गरीब हदीथ है गराइब मालिक तो यह लफ़ बड़ी कसरसे इस्तेमाल करते है तिस घृव्यूनृ भरीव हो या अजीज हो या मुशुर हो जो उनके यहाँ अलफाज ये पएजाते हैं इन सब का तालू किस्से है अखबार आध से ही है ये मतОFIर से हैं उसके लिए ये बात उसके बाद ये भी जहन में रखिए कि मशूर हदीस है जो इस्तिलाह के लिहाद से होती है वो कोई बहुत ज्यादा नहीं है अजीज हदीस भी बहुत ज्यादा नहीं है ज्यादा ये गरीब है और फिर मतवात है इसमें भी ज्यादा जो तादाद गरीब की मिलेगी आपको ज्यादा तादाद मशुर की नहीं मिलेगी अजीज की नहीं मिलेगी हैं इनकार नहीं हैं लेकिन ज्यादा तादाद नहीं है इतनी कम तादाद है अजीज की कि इसको अलग से किसी ने किताब के अंदर जमा भी नहीं किया है जैसे गरीब हदिसों को गराएवे मालिक इस तरह से जमा किया मालिक रहमतुलाले की जो गरीब हदिसे है उसको जमा किया मुस्तकिल किताब हैं लिखी गए उसके बारे में वैसे आजिस के बारे में नहीं लिखी गए किताब ऐसे ही मशहूर के बारे में नहीं जो जबानों पर मशहूर है अधिस है उसके बारे में तो है किताब है लेकिन मशहूर जो मुहद्दिसें की इस्तिलाह के लिहास से मशहूर है उसके लिहास से मुस्तखिल किताब है जैसे मुतवातिर के बारे में लिखी गई है मशहूर के बारे में नहीं लिखी गई ये बात जो है आपके सामने ụिक रही दिक्र रखिए अजीज किसे कहते हैं आप देखिए अजीज के लिए दौ शर्ते हैं कितने दो शर्ते हैं अजीज, खदीज, हम दो कंडिशन पाई जाएं तो कहते हैं कि अजीज हदीज है पहली कंडिशन ये है कि सनद के किसी भी तबके में दो रावी हो हर तबके में गरूज नहीं किसी भी एक तबके में दो रावी हो किसी भी एक तबके में दो रावी हो दोसरी कंडिशन ये है कि बकिया और तबकात में दो या दो से ज्यादा हो दो से कम ना हो अगर एक हो जाता है किसी भी तबके में रावी तो फिर गरीब कहते हैं तर्तीब यही जहन में रख लीजे मुतवातिर से नीचे उतर जाते हैं तो क्या हो जाती है मशूर हो जाती है मुखूर से नीचे उतरेंगे तो पहले आजीज तीन से कम अगर दो है किसी भी तबके में तो क्या हो गही हदेश अगर दो से भी कम हो जाय россिफ या एक तबके में तो गरीब हो जाती है उसी को गरीब कहते है तादाद के लिहाज से संद रावीयों की तादाद के लिहाओ से रिवाइट करने वालों की तादाद के लिहाओ से यह तखसीम है इसलिए समझना आसान होता है अगर तीन रावी है हदिस क्या है? और बकिया तबकात में तेन से जादा है तो ऱदिस मшुूर ही रहेगी हर तबके में तीन से जादा है लेकिन मतवातिव नहीं है तब भी क्या कहलाएगी मशहूर कहलाएगी अजीज इसके लिए पहली कंडिशन ये कि किसी भी एक तबके में दो रावी होना चाहिए चाहे दो सहाबी हो या बाद के किसी तबके में दो रावी किसी एक तबके में हो पहली शर्त ये है दो का होना जरूरी है दोसरी कंडिशन ये है कि किसी भी तबके में एक रावी नहो क्योंकि अगर किसी भी तबके में एक रावी हो गया तो क्या हो जाएगी गरीब इससे निकालने के लिए किसी भी तबके में एक रावी ना हो और किसी एक तबके में कम से कम दो रावी तो होना चाहिए किसी एक तबके में हर तबके में दो रावी होना ये जरूरी नहीं है सनद के हर तबके में दो रावी होना जरूरी नहीं है क्योंकि ये कंडिशन लगाएंगे तो फिर कोई अजीज हदिस ही ही नहीं दुनिया में यह ऐसी कोई हदिस जिसमें सनद के हर तबके मेंसिर्फ कित्राविए रहें दो रावी रहें। ऐसी कोई हदिस नहीं पाई जाती है। अब जानते हैं ऐसा बहुत तो कहीं इत्फाकन हो झाए तो हो जाए वरन्ह एक तसवर भी नहीं कर सकते कि हर तबके में दोही दोही जो है रहे इसको अजीज चाह जाता है इन्ही दोनों से आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि गरीब किसे कहते हैं जिस हदीस की सनद में किसी भी तबके में एक रावी है अगर सारे तबकात में हो तब भी गरीब है किसी भी एक तबके में अगर एक रावी है तो क्या कहेंगे उसे गरीब कहेंगे बखिया तबकात में चाहे जितने भी ज़्यादा हो उसका इतिवार नहीं किसी भी एक तबखे में अगर एक रावी है तो गरीब कहेंगे ठीक है यहां तक टाराद के लिहार से यह किसमे होती है बहुत जादा इसका जानना अतना जरूरी भी नहीं होता है जादा मसला गरीब का ही है गरीब के बारे में जादा समझना चाहिए गरीब के बारे में फिर महद्दिसीन के यहां गरीब मुतलग भी कहते हैं गरीब निस्भी भी कहते हैं गरीब के लिए दोसरा एक लफ़ भी इस्तेमाल करते हैं महद्दिसीन फर्द का लफ़ गरीब भी कहते हैं और फर्द भी कहते हैं फर्द भी कहते हैं फिर ये गरीब गरीबे मुतलग होगी या गरीबे निस्वी होगी इसकी दो किसमे हैं इसको भी फर्दे मुतलग या फर्दे निस्वी कहते हैं जादे तर इसको फर्दे मुतलग कहते हैं दोनों में क्या फर्दे मुतलग है देखिए असल गरीब यही होती है फर्दे मुतलग या गरीब मुतलग अल्छ के रसूल सललाह pic którzy रिवाेत करने वाले सहाभी सहाभी के तबखे में एक ही रावी हो इसको असल तबखा कहते हैं तो यह गरीब गरीब इमुतलग या कर दे मुतलग असले सनद में अगर रावी एक हो असले सनद कहां से आई है अल्ला के रसौल Saint से जोड़ी हो बाद लूँ पर इसको सहाबा के बाद जोड़ा है यानि सहाबी से रिवायत करने वाला तावई अगर अकेला है बाद में अगर उस तावई से रिवायत करने वाले लोग बहुत से हैं और उनसे भी रिवायत करने वाले बहुत से हैं तो इसको हदीसे गरीब गरीबे मुतलग कहा जाता है गरीबे मुतलग या फर्दे मुतलग कहा जाता है फिर से कहूँ यह या तो हम यह कहें इसकी तारीफ में कि अल्लाह के रसुल स्वाइल से रिवायत करने वाले सहावी अकेले हो और बाद में रावियों की तादाद बहुत जादा हो तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा उसको क्या कहा जाएगा गरीब कहा जाएगा गरीबे मुतलख कहा जाएगा बार लोग सहावी का इतिबार ना करके सहावी से रिवायत करने वाले का इतिबार करके कहते हैं असरे सनद यही है यानि सहावी से रिवायत करने वाले तावई एक हो किसी एक तावई ने रिवायत किया सहाबी से और फिर उसके बाद उस तावई से रिवायत करने वालों की तादाद चाहे जतनी भी ज़ादा हो जाए उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा उस हदीज को हदीथ गरीबे मुतलग कहा जाएगा गरीबे मुतलग या पर्दे मुतलग का जाएगा इसमें जो गराबत है यानि एक रावई होना ये असले सनद में होता है गरीबे निस्बी ये है कि असले सनद में रावई दो या दो से ज़्यादा है असल-सनद में सहावी को ले या तावई को ले वोहां पे दो या दो से जब आए लेकिन नीचे आने के बाद किसी एक रावी से रिवायद करने वाला कोई रावी अकेला हो जाए शुरू में अकेला नहीं रा कोई अल्ला के रसूल सब्स से दो सहावी उसके बाद हर सहाबी से फिर दो तावई ने सुना लेकिन नीचे आते आते किसी एक रावी से रिवायत करने वाला कोई रावी मुनफरिद हो जाए अकेला हो जाए तो उसको गरीबे निसभी कहते इसको दोसे अलफाज में यूबी कहा जाता है कि इसमे गरावत बीच की सनद में पाई जाती है असले सनद में नहीं पाई जाती है असले सनद में रावी दो या दो से ज़्यादा होते है लेकिन बीच में कहीं आकर कि कोई अकेला हो जाता है रिवायत करने में अब जो है आप देखिए एसी में जो है सब की सब ये तीन हैं उसके बाद फिर तीन हैं उसके बाद दो हैं उसके बाद वहां जाकर कि अकेले एक होना अब इसको क्या कहेंगे गरीबे निस्वी शुरू से नहीं था हो एक रावी होना वो शुरू में नहीं था हो बीच में कहीं आया उसी को गरीबे रिस्वी कहते है या उस रावी से रिवायत करने में ये रावी जो है मुनफरिद है कहते हैं गरीबुन निसबियो या फर्दुन निसबियो ये बात थी इसके लिए और भी बहुत से बाते होती है ऐसे ही और वीडियो बनाने में हमारी मदद करें झाल